हेलो हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, इन खूबसूरत फूलों की तरह खिली खिली हुई आप लोगों की भी ज़िंदगी होगी। आज फिर एक random day और एक रैंडम vlog लेके आई हूँ आप सब के लिए। आज है जो जुमे का दिन और मैंने उठते ही मैंने सोचा कि यार आज अपने हाथ का ब्रेकफास्ट क्यों ना किया जाए। और जैसे ही हम लोग उठते हैं ना वीकेंड्स पे तो यही होता है कि यार चलो बाहर से ब्रेकफास्ट ऑर्डर कर लेते हैं, सुकून से आज तो चिल आउट डे है। लेकिन मैं जैसे ही उठी रात को सोते हुए ना मैं रील्स देख रही थी और मेरी जो लास्ट रील मैंने देखी वो एक दाल की थी। मैंने कहा क्या बात, सुबह उठी तो मेरे दिमाग में वही दाल की रेसिपी घूम रही थी। मैंने कहा चलो रिदा उठ जाओ, सारे रिकॉर्ड तोड़ दो, सुबह सुबह उठ के जो है ना वो खाना बनाओ। और मैं गई, मैं जाके देखा मौसम भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा था और मैं अकेली थी उस टाइम, भाभी सो रही थी। तो मैंने कहा चलो भाभी के उठने से पहले ना आज मज़ेदार से दाल बनाती हूँ। और साथ ही साथ मैं जो है ना दाल चढ़ा के मैं आई रूम में, मैंने कहा चलो सुबह सुबह ना आज ज़रा रूम भी क्लीन कर लेती हूँ और आज ना मैं ज़रा रिस्पॉन्सिबिलिटी शो करती हूँ ताकि पता चले इनको कि भाई ये बंदी भी काम कर सकती है। बस फिर जल्दी से मैंने बेडशीट वगैरह ठीक की, ब्लैंकेट वगैरह फ़ोल्ड किया और मैंने कहा कि चलो यार ये काम तो इतना मुश्किल नहीं है जितना लगता है। ये बात वही है, जब आप अपना ज़हन बना लेते हैं ना तो कोई भी काम आपको मुश्किल नहीं लगता है। फिर मैं किचन में गई, किचन में जाकर मैंने देखा दाल गल गई होगी क्योंकि मैंने जो रील देखी थी ना जस्ट उसी को मैं फ़ॉलो करके दाल बना रही थी। रेसिपी नहीं आप लोग को दे रही, बस मैं अपना डे बता रही हूँ कि कैसे मैंने अपना वीकेंड गुजारा। खैर दाल गली या नहीं गली ये तो कुकर, कुकर खोलने के बाद ही पता चलेगा। और साथ ही मैंने जो है वो इसका तड़का प्रिपेयर करी थी। इसमें मैंने जो है वो रेड चिली जो वो गरम मसाले वाले मिक्स पैकेट के अंदर होती है ना छोटी छोटी ड्राइड ड्राइड रेड चिली, उसको मैंने शामिल किया। साथ में मैंने जिंजर गार्लिक को जो है वो थोड़ा सा क्या कहते हैं ग्रेट करके, यस ग्रेट करके फाइनली उसको मैंने जो है वो दाल में डाल दिया है। दाल हमारी रेडी हो चुकी थी। फिर मैंने कहा आज जुम्मा है, अच्छी सी प्यारी सी शलवार कमीज़ पहनती हूँ और नमाज़ पढ़ती हूँ। और जुम्मे वाले दिन ना एक अलग ही वाइब आ रही होती है आपको, बड़ा एक इस्लामिक टाइप और बड़ा ही एक अच्छा सा फील हो रहा होता है। तो मैंने अपनी अच्छे वाली शलवार कमीज़ निकाली, मैंने कहा भाई आज तो कुर्ता पहनूंगी मैं, क्योंकि घर में ये होता है कि घर में हम लोग अकेले होते हैं तो कंफर्टेबल कपड़े पहन लेते हैं, ट्राउज़र शर्ट्स लूज़ बड़ी बड़ी शर्ट्स पहन के घूमते रहते हैं घर पे। लेकिन ये अभी पाकिस्तान में जब हम लोग होते हैं तो ये तो एक रैंडम नॉर्मल चीज़ होती है, लेकिन यहाँ पे ना घर पे या कभी भी जब हम लोग ये कुर्ता वगैरह पहनते हैं तो वो बड़ी ना एक एक्साइटिंग चीज़ लग रही होती है कि भाई दुपट्टा शलवार कमीज़ पहनेंगे। खैर वो मैंने इस्त्री की है और साथ ही मुझे मैसेज आ गया कि आपका पार्सल आया हुआ है बाहर। मैं गई, बड़ी बड़ी एक्साइटेड थी मैं, क्योंकि काफ़ी दिनों से कोई पार्सल नहीं आया था। मैंने बहुत काम की चीज़ें अच्छी अच्छी ऑर्डर की थी और जाके मैंने दरवाज़े से पार्सल उठाया। मैंने कहा चलो यार इसके पहले अनबॉक्सिंग कर लेती हूँ। ये बड़ा ही मुश्किल काम होता है, इतने रैपर्स होते हैं, इतने रैपर्स होते हैं, इनको अनबॉक्स करना जो होता है ना सबसे मुश्किल काम होता है, लेकिन एक्साइटमेंट भी साथ साथ होती है तो फिर आपको अच्छा लगता है। खैर इससे पहले जो मेरा पार्सल आया था उसमें ये फ़िलिप्स का आ, ऑरेंज जूस मेकर था। मैंने कहा यार इसको ट्राई नहीं किया और ये जो ऑरेंज पड़े हैं आप यकीन जाने बीस दिन से ज़्यादा हो चुके थे इसको फ्रिज में पड़े हुए। मुझे तो उम्मीद नहीं थी कि इसके अंदर जूस भी मौजूद होगा या नहीं होगा, लेकिन फॉर्चुनेटली इसके अंदर अच्छा खासा जूस मौजूद था और मैंने कहा इसको ट्राई करते हैं। लग तो ये छोटा सा रहा था और मुझे लग रहा था कि लाइक नॉर्मल जो हम लोग मैनुअल यूज़ करते हैं ऐसे आ, हम लोग ऑरेंजेस कट करते हैं और उसके ऊपर घुमाते हैं और जूस आ जाता है। इसकी जो है वो डिफरेंट बात यह है कि ये इलेक्ट्रिक है, इसके ऊपर हमने इसको रख के प्रेस करना है और ये खुद ही घूमेगा, इलेक्ट्रिकल हाँ मशीन है। तो फिर मैंने इसका स्विच लगाया और इसको जितने भी मेरे पास ऑरेंजेस पड़े हुए थे सारे मैंने स्लाइसेस किए और फिर मैंने इसके ऊपर घुमाना शुरू कर दिया। बहुत अच्छे से स्पिन हो रहा था, बहुत ज़्यादा प्रेशर भी नहीं लग रहा था, it looks nice और जल्दी जल्दी सब कुछ हो गया। खैर इस तरह से मैंने सारे ऑरेंजेस जो हैं उनका जूस निकाल लिया, इसका सारा पल्प ऊपर था और जो जूस था वो भी काफ़ी है, फ्रेश तो नहीं कह सकती, बीस दिन पुराने ऑरेंजेस थे, लेकिन फ़्रेश जूस निकालना तो मतलब निकाल तो हम लोग फ्रेश ही जूस रहे थे ना। Anyhow it was very nice, मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत ईजी था, कन्वीनियंट था और बहुत ज़्यादा आपका टाइम भी नहीं लगता और आपको ज़ोर भी नहीं लगता। ये देखिए कितना मज़े का जूस था, यकीन जाने बीस दिन पुराने माल्टे थे लेकिन स्टिल जूस जो था ना वो फ्रेश था। तो मैंने जो है वो जूस इंजॉय किया और बाद में मैंने इसको वॉश करके रख दिया। वॉश करना बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं था क्योंकि बहुत बड़ा प्रोडक्ट नहीं है, छोटा सा है, so it's very easy to handle and carry. उसके बाद जी मैं सो गई और शाम हो गई। शाम होने के बाद मेरा दिल कर रहा था गोलगप्पे खाने का, और वो भी इंडियन गोलगप्पे। आप लोगों को याद होगा अगर आपने मेरा vlog देखा होगा जिसमें मैं अपने ब्लॉगर्स फ्रेंड को मिलने के लिए गई थी, फिर वो हमें एक गुजराती रेस्टोरेंट पे लेके गए थे जहाँ पे हमने जाके उनके गोलगप्पे और वो विदाउट मीट वाली बिरयानी ट्राई की थी, सब्जियों वाली बिरयानी। यार आप लोगों ने कभी खाई है सब्जी? खैर सब्जियाँ भी नहीं थी, उस पर चीज़ बिरयानी थी। I was like shocked. मैंने कहा यार मैं ज़िंदगी में कभी, वैसे भी हम लोग पंजाबी देसी जो लोग हैं ना, biryani means chicken mutton beef इस टाइप का, लेकिन बिरयानी का नाम भी है और उसमें चिकन भी नहीं है। It was like quite shocking thing, but anyhow it was nice, not bad. तो मुझे उसी रेस्टोरेंट में जाना था और उनके गोलगप्पे ट्राई करने थे। और गाड़ी काफ़ी ज़्यादा गंदी हुई हुई थी, मैं सोची थी यार इसको वॉश करा लूँ, आज छुट्टी है। फिर मैंने सोचा मैंने क्यों जाना है, जब ऑफिस जाऊँगी अपने ड्राइवर को चाबी दूँगी, ऑफिस के जो ड्राइवर हैं मेरे पर्सनल ड्राइवर नहीं है, उनको चाबी दूँगी और वो जाके वॉश करा के आ जाएंगे। मुझे क्या ज़रूरत है खज्जल ख़राब जली जलील नहीं जलील नहीं खज्जल ख्वार होने की। बस फिर मैं निकल पड़ी। जो लोग सलाला में रहते हैं, इस सिटी में रहते हैं या ओमान में रहते हैं, उनको तो पता होगा कि जून जुलाई में यहाँ पर खरीफ़ का मौसम आता है जहाँ पर बारिशें होती हैं और टूरिज़्म बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है और ट्रैफिक आपको जैम ही जैम मिलती है हर जगह पे। और ये vlog जो है वो लास्ट से लास्ट I think Friday का है, इस रिसेंट नहीं है, तो उस टाइम इतनी ज़्यादा ट्रैफिक नहीं थी, मतलब ओके थी, लेकिन अब जो आप बाहर नहीं निकल सकते। हम लोग का ये होता है कि हम लोग जो यहाँ के रहने वाले लोग हैं ना, वो ये देखिए अभी मैं रेस्टोरेंट पे आ गई हूँ, ये आशीर्वाद रेस्टोरेंट है, वेजिटेरियन, प्योर वेजिटेरियन रेस्टोरेंट है और यहाँ से मैंने ऑर्डर किए अपने लिए गोलगप्पे। इनका ये है कि ये इंडियन रेस्टोरेंट है और यहाँ की जो पैकेजिंग थी वो इतनी अच्छी नहीं थी, मतलब बॉक्स में उनने डाल के नहीं दिए, शॉपर में डाल के दे दिए। एनी हो हमने शॉपर को क्या करना है, हम लोगों ने तो खाने, तो मैंने कहा चलो घर जाके खाती हूँ। अभी मैंने पार्सल ले लिया, मुझे इधर आकर ना थोड़ा सा वियर्ड फील हो रहा था क्योंकि यहाँ पे इतनी ज़्यादा फैमिलीज़ आके नहीं बैठती हैं, तो मैंने कहा भाई पार्सल ही दे दो। एनी हो वो मैंने गोलगप्पे ले लिए, लेकिन अभी मेरी क्रेविंग ख़त्म नहीं हो रही थी, मेरी फ्रूट चाट खाने को दिल कर रहा था, वो भी कादरी की। इनकी फ्रूट चाट नहीं, फ्रूट चाट वो क्रीम वाली फ्रूट चाट है और वो बहुत ज़रा एक अच्छी सी मज़े की थी। तो पता नहीं अजीब ही मेरा दिल कर रहा था, गोलगप्पे भी खाने थे, ये भी खाने थे। हालांकि मैं ऐसी हूँ कि मुझसे एक टाइम पे एक ही चीज़ खाई जाती है, लेकिन वो कहते हैं कि पेट भर जाते हैं, आंखें नहीं भरती है। मैंने वहाँ से एक फ्रूट चाट का पार्सल भी ले लिया और साथ में गोलगप्पे भी मेरे पास पड़े थे। सारा मेरा प्लान था घर जाके खाने का खाने का, लेकिन यहाँ पे आके पता चला कि भाई यहाँ पे तो बहुत लंबी लाइन है और इतनी ट्रैफिक थी कि सिग्नल दो तीन बार बंद होगा खुलेगा, बंद होगा खुलेगा, तो फिर मेरी बारी आएगी। फिर मैंने फ्रूट चाट का डब्बा खोला और यहीं पे मैंने फ्रूट चाट खाना स्टार्ट कर दिया। फिर फाइनली सिग्नल खुल गया और मेरी भी बारी आ गई। लेकिन that was very good कि जब आपको बहुत ज़्यादा भूख लगी होती है ना, तब आप कुछ भी खा लो, आपको बहुत मज़े का लग रहा होता है। तो वो जो फ्रूट चाट थी, क्रीम चाट थी, वो मुझे इतने मज़े की लगी, हालांकि उसमें कुछ ख़ास डाला नहीं हुआ था, जस्ट एप्पल, बनाना और अनार का एक एक दाना नज़र आ रहा था, मतलब कि आपको पूरे बॉक्स में मे बी कोई पांच दाने अनार के नज़र आ गए होंगे। बट ये धांधली है, ये गलत बात है। फ्रूट चाट के नाम पे आप लोग सिर्फ एप्पल और बनाना बेच रहे हो और क्रीम डाली हुई है, गलत बात है यार, गलत बात है। एनी how जी घर पे पहुंच के मुझसे इंतज़ार नहीं हो रहा था गोलगप्पे खाने के लिए, मुझे बहुत ज़्यादा वो अर्ज सा फील हो रहा था कि यार मैं कब गोलगप्पे खाऊंगी। हाय यार मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ, फिर से मेरे मुंह में पानी आ रहा है। ये देखिए फ्रूट चाट, ये तो मैंने रास्ते में याद ही ख़त्म कर दी थी, आपको देख के ही पता चल रहा होगा कि ये काफ़ी अच्छी थी, मज़े की थी। फिर जी ये मिर्चों वाला खट्टा पानी है, ये गोलगप्पे वो लोग घर यहीं पे बनाते हैं, शॉप पे, वो लेके फ्राई नहीं करते, ख़ुद से बनाते हैं, तो it's quite crispy and nice. So फिर मैंने वो खा लिए और फिर फिर मेरा दिल नहीं भरा, कोई दो घंटे बाद मुझे फिर से भूख लग गई। अब मैंने ये रेसिपी तो रिकॉर्ड नहीं की, लेकिन ये मैंने राइस बनाए थे, बिरयानी बिरयानी नहीं, चिकन पुलाव। आप यकीन जाने, और मुझे कुछ बनाना आए ना आए, हर चीज़ में मैं फ़ेल हूँ, लेकिन चिकन पुलाव मैं एकदम क्या कहते हैं एक नंबर बनाती हूँ। बहुत मज़े के खिले खिले नाइस और मज़े के चावल बनाए थे। फिर मैंने डिश आउट किए और बस खाने बैठ गई।
अभी ये जो सामान सारा मैंने अनपैकिंग किया है आपके सामने, इसमें से कुछ चीज़ें जो मुझे पूरी नहीं आई हैं, कुछ साइज़ छोटा है, कुछ क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो वो मैं अभी रिटर्न करवाने के लिए आ, देने के लिए जा रही हूँ।
ये सामान मैंने जाके कोरियर वालों के ऑफिस में ड्रॉप किया और ये बहुत इजी है हमारे लिए क्योंकि घर के करीब ही उनका ऑफिस है। और उसके बाद मैंने सोचा कि मौसम अच्छा तो चलो ज़रा लॉन्ग ड्राइव पे जाती हूँ। है लॉन्ग ड्राइव पे क्या जाना था, घर से कॉल आना स्टार्ट हुआ कि भाई और भाभी को मैंने उनके ससुराल में ड्रॉप करना था और बस फिर मैंने कहा चलो वापस चलते हैं।
दांत उसके हैं नहीं और ये टूथपेस्ट कर रही है।
पूरे गिन के पूरे चार दांत है इसके और ये जो है ना टूथ ब्रश साथ ही लेके आई। नेमर नेमर।
दांत
ये चेक करें चेक करें काम इसके। दांत साफ कर रही है अब। नहीं अली बहुत खुश है कि इसको पैम्पर्स का डब्बा जो है वो डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल गया है। और वो कह रहा है कि हूँ दो महीने में फरमाइश नहीं करनी तो और की
पैम्पर दी गल नहीं करनी। पैम्पर मैं तकना नहीं। पाकिस्तान से बहुत मंगवा लिया।
चलो सही हो गया अली तो खर्चा बच गया अभी एक महीना।
अब पूरा एक महीना जो ना ना दूध ना पैम्पर्स कुछ भी नहीं।
अली अपनी सासू माँ के हाथ की बिरयानी खा के और साथ में एक पूरा बोल दो दिन के लिए साथ लेके आ गया।
बड़े प्यारी खुशबू आ रही है पीछे।
चलो चलो बैठो अभी।
सही बिरयानी की खुशबू आ रही है स्पेशल बिरयानी।
ऐसे ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਫੜਿਆ ਇੱਕ ਤੇ ਆਪਣੇ ਸਹੁਰੇ ਦਾਵਤਾਂ ਤੇ ਆਂਦੇ ਹੋ ਤੇ ਨਾਲ ਦੋ ਦਿਨ ਦਾ ਖਾਣਾ ਦੋ ਟਾਈਮ ਦਾ ਬੰਨ ਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਹੋ।
एक टाइम ਅਸੀਂ ਖਾ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨਾਲ ਦੋ ਟਾਈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ।
ਚਲੋ ਜੀ दो दिन बस छुट्टी करो। जैसे हम जीटीसी से अली को उठा के लेके आए थे ना लेकिन अली के साथ एक मेहमान था।
उठा के लेके आए थे।
अब जाते हुए हम इसको छोड़ के आएंगे।
अब मेहमान इधर ही है।
मेहमान तो कब का चला गया है।
अच्छा। मैं भी तो मैं
मेहमान को तो ईद पे ही हम छोड़ आए थे तीसरे दिन ईद के।
मैं भी तो मेहमान ही हूँ।
ये अपना खाना बांधो और चलो निकलो।
ये पकड़ो सर।
अपना बिस, बिस्तर पकड़ लो बोरी बिस्तर। इतना बड़ा सामान ऐसे जैसे थाईलैंड जा रहा है।
बिस्तर मेरा उधर ही सामान इतना होता कोई नहीं, मैं वैसे ले आता हूँ ताकि पता लगे जो ना सामान बीच में।
शो के लिए। चलो चलो चलो।
मैं सोच मैं कुछ पाया तो है कोई नहीं, अज बस बैग लिया
तो छोटा रखना तू इन्ना तेरे जिड्डा ते बैग है।
ठीक है सूट नहीं तो लेकिन अभी लेट हो गया हूँ।
तो ये आए हैं जी हम अली को ड्रॉप करने के लिए बस स्टेशन पे। अली का टाइम यहाँ पे सलाला में अभी ख़त्म हो गया। साढ़े आठ बज गए हैं और नौ बजे की बस में जाएगा ये जीटीसी। अभी अभी साढ़े आठ साढ़े आठ वाले बजे वाली बस अभी अभी गई। नेमर साढ़े नौ कित्थे जाना बस ने?
मैं उधर जाना। हम्म। साढ़े नौ बजे बस में जाना उत्थे रुई।
रुई तो तू कित्थे जाएगा?
हम्म। मैं अलखेर उधर जाऊँगा।
तो फाइनली जी अली जा रहा है टिकट दिखा दो अपनी।
कल को वापस आया था, परसों को वापस जा रहा हूँ। ये मेरी टिकट है।
चलो ठीक है जाओ खैरियत से जाओ जाके मैसेज कर देना। अल्लाह हाफिज़ बाय बाय।
ओके, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।
अली को ड्रॉप करके सीधे मैं घर आई, किचन में देखा मटन कढ़ाई पकी हुई पड़ी हुई थी और फिर बस मेरे से तो रेजिस्ट नहीं हो पाया। मैंने फ्रिज खोली, आटा निकाला और मैंने कहा चलो भाई रोटी बना के खाते हैं। और यकीन जाने इतनी मज़े की इतनी प्यारी रोटी मेरे से बनी, मुझे खुद ही यकीन नहीं हो रहा था। अभी ये क्लिप देख के ना मेरा फिर से ये खाने को दिल करने लग गया, यकीनन आप लोगों का भी कर रहा होगा। खैर ये जो मैंने vlog आज पोस्ट किया है ये सारा vlog एक दिन का नहीं है, मिक्सअप है। सारे क्लिप्स कोई एक दिन का है, कोई दूसरे दिन का है, कोई तीसरे दिन का है। मैंने सारे क्लिप्स सम अप करके एक ही vlog में डाल के और एडिट करके पोस्ट करने लगी हूँ, क्योंकि मैं कुछ बिज़ी थी। मुझे डीएम्स भी आए थे आपके व्लॉग्स नहीं आ रहे, आप किधर गायब हैं। सो I am all right और मैं बस किसी दूसरी चीज़ में बिज़ी थी। अभी दोबारा से रूटीन से व्लॉग्स बनाना स्टार्ट करूँगी।
और vlog एंड करने से पहले एक और बात ऐड करना चाहूँगी कि स्पेशली वो सब लोग जो मुझे डीएम्स करते हैं, कमेंट्स करके पूछते हैं कि आप ही आप किधर हैं, आप खैरियत से हैं, आपके व्लॉग्स क्यों नहीं आ रहे, हम आपके vlog का वेट करते हैं। यकीन जाने बहुत ज़्यादा खुशी होती है and I feel so good कि यार मेरी एब्सेंस भी आप लोग नोटिस करते हैं। और मुझे लगता है कि मैं आप लोगों को कहती हूँ कि you guys are my YouTube family, तो you just prove it कि भाई फैमिली है और हम आपकी एब्सेंस भी फील करते हैं। सो, इसी बात के साथ आप लोगों से लेना चाहूँगी इजाज़त। इंशाल्लाह नेक्स्ट vlog में फिर से आप लोगों से मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह।